उत्तर प्रदेश के अमेटकर नगर जिले में विश्व प्रसिद्ध सूफी संत हजरत मगदूम अश्रफ की दरगाह हिंदू मुस्लिम दोलों संपरदायों के आस्था का केंदर है साल भर दरगाह पर जाहिरीनों का ताता लगा रहता है लोग अपनी हर तरह की परिशानियों के लिए दरगाह पर आकर मन्नत मांगते हैं इस समय दरगाह के 636 वा उर्स की धूम मची हुई है उर्स के मौके पर हर धरम के लोग दुनिया भर के कोने कोने से आते हैं अमेटकर नगर जिले के मुख्याले से लगबग 25 किलो मिटर दोरी पर इस्थित सुफी संत मकदूम अश्रफ सिमनानी की दरगाह सभी संपरदाएं की आस्था का केंदर है जिसे लोग किशोचाश शरीफ के नाम से जानते हैं सेक्डो साल पूर्व खाडी के सिमनान प्रदेश से अपनी बातशाहत छोड़ कर आए इसी स्थान को मकदूम साहब ने अपनी करम भूमी बनाए और बिना किसी भेदभाव के लोगों की भलाई के लिए अपना जीवन समर्पित कर दिया इस समय मकदूम अश्रफ की उर्स की धूम मची हुई है इस मौके पर दुनिया भर के लाखों लोग यहां आते हैं लोगों का मानना है कि उस समय मकदूम साहब के दरगापर मांगी गई दूआ जरूर कबूल होती है सज्जादा नश्यन मौईन अश्रफ ने बताया कि इस दरगापर आस्ता रखने वाले दोनों समधायों के लोग बिना किसी बहुत भाव के मजार पर आकर अपने परिशानियों को दूर करने के लिए दूआ मांगते हैं होसल आलम पारिकु स्ल्टनत हुदूर मदूर सिल्टान सेयर अश्रफ जहांगी सम्मानी का दरबार बहरबार जो है यह फैस का दरिया है यहां बिला तफरीक मजग मिल्लक बड़ी तादात में हिंडू मुसल्मान सिक इसाई हाजिर आते हैं और अपनी खाली जोलियों को गवर मुराज से भर के जाते हैं यहां जात और धर्म का कोई भेदबाव नहीं है यहां तमाम लुग बिला तफरीक मजग बिल्लक अपनी परशानियों को लेके आते हैं अपनी मुश्किनों को लेके आते हैं और उन मुश्किलों से छुटारा पाके मुस्कुराते हुए चले जाते हैं तांती के लिए, अमन के लिए, एकता के लिए, घंडता के लिए आज सहने आफकाने मख्दूम सुल्तान सेयर अश्रफ जहांगीर पर दुआएं की गई है अपने मुल्क में अमन के लिए गुआ की गई है, हमारे मुल्क भारत पाकी और काई है